ठीक है, तो यहाँ पे अब हम स्टार्ट कर लेते हैं अपना लिस्ट को।
Yes sir.
लिस्ट के अंदर ज्यादा कुछ, वो सॉरी टपल को, टपल नया यहाँ से दे देते हैं। तो टपल में पहली बात तो आपको पता है, अगर आप लिख रहे हैं x equals to one two three, तो ये क्या है, एक टपल है। इसको किससे करते हैं, स्मॉल ब्रैकेट से रिप्रेजेंट करते हैं। ठीक है, सुबह मैंने आपको एक चीज समझाई थी, अगर आप यहाँ पे टाइप ऑफ एक्स चेक करेंगे, टाइप ऑफ एक्स अगर आप चेक करते हैं तो आपको क्या मिल जाएगा, स्ट्रिंग, वो सॉरी स्ट्रिंग नहीं, क्लास लिखा हुआ मिलता है। आपको पता है इसके अंदर सारी चीज क्या होती है, क्लास होती है। तो कौन सी क्लास का ये है, एक्स क्या है, टपल है, है ना। लेकिन अगर आप ऐसा कर देना एक्स बराबर आपने लिखा ब्रैकेट लगा के टेन, अगर आप यहाँ पे टाइप ऑफ एक्स चेक करते, हैश लगा लेता हूं मैं, that means comment बना रहे हैं, तो यहाँ पे एक क्लास क्या देता आकांक्षा,
इंट।
इंटीजर देता। क्योंकि अगर आप ब्रैकेट लगाते हैं ना सिंपली, तो ये अब इसको इंटीजर, अगर आप इंटीजर कभी बना रहे होते तब भी तो दस ऐसे ही लिखते ना, और सिंगल ब्रैकेट को भी वो इंटीजर ही समझता है। ठीक है, अगर आप ऐसा लिखते सिंगल एलिमेंट देना है तो टेन कॉमा लिखना पड़ेगा। अब अगर आप टाइप ऑफ एक्स चेक करेंगे तब आपको क्या मिलेगा, टपल मिलेगा। या आप x equals to ten comma लिख देते ना सिंगल एलिमेंट में भी, तो आप भी आपको क्या मिलता, टपल मिलता। और कई सारे लिखने हैं तब तो आप इस तरीके से लिखेंगे, तो कोई ऐसी बड़ी बात है नहीं मेरे ख्याल से। अब टपल चाहे तो आप ऐसा भी लिख सकते थे कि x equals to मान लो मैं लिख रहा हूं राज, और इसके बाद मैं वैल्यू दे रहा हूं वन टू थ्री पॉइंट फाइव मैं दे रहा हूं, है ना, और यहाँ पे मैं सिंह दे रहा हूं। अभी इसके अंदर क्या है, मिक्स टाइप ऑफ टपल है ना ये, तो अभी भी x को आप चेक करेंगे तो x अभी भी क्या है, x is a tuple. तो मेरे ख्याल से टपल क्या है वो तो बेसिक बात आपको समझ में आई गई होगी, है ना।
जी।
तो अगर आपको टपल क्रिएट करना है, जैसे एम्प्टी टपल की अगर मैं बात करूंगा, तो एम्प्टी टपल आपका कैसे क्रिएट होगा, अगर आप एम्प्टी टपल ले रहे हैं तो या तो आप टी को क्या लिख देंगे, टी इक्वल्स टू ऐसे ब्रैकेट करके छोड़ दो, या आप टी को ऐसा भी लिख सकते हैं, t equals to tuple function का आप उपयोग करेंगे। मुझे याद दिलाना, एक इवेल फंक्शन कराना है मुझे, मैं इसको इवेल लिख के छोड़ ही देता हूँ। इवेल मतलब इवेल्युएट, तो इसका भी मैं कहानी समझाऊंगा क्या होता है। सभी के ऊपर काम कर देता है वो, किसी भी जगह पे कर सकता है। टपल आप लगा के छोड़ सकते हैं। अब भी टी क्या बनेगा, टपल, यहाँ पे भी टी क्या बनेगा, टपल, और दोनों कैसे हैं, एम्प्टी टपल हैं। समझ में आ गई कि नहीं?
जी।
अब जैसे सुबह हमने लिस्ट के ऊपर काम किया था तो एक लिस्ट बनाई थी, मान लो ऐसा ही एक टी बनाता हूं मैं, यहाँ पे ले लेता हूँ one comma two comma five comma six, और एक यहाँ पे नेस्टेड टपल बना, सॉरी यहाँ पे टपल बना रहे हैं हम, ऐसा बना लेते हैं, और इसके अंदर नेस्टेड टपल कर रहे हैं, मतलब इसके अंदर भी हम एक ऐसा ही, और यहाँ पे मैंने दे दिया मान लीजिए थ्री और फोर, और यहाँ पे हमने दे दिया नाइन, मान लीजिए एक टपल है। अगर मैं यहाँ पे प्रिंट करूंगा आकांक्षा पहली बात तो लेंथ फ़ंक्शन यहाँ पे भी होता है, जो लेंथ फ़ंक्शन किसके अंदर होता है? लिस्ट में वो यहाँ पे भी होता है। लेंथ ऑफ़ टी देखूँगा तो कितनी होगी? One two three four five and six तो कितने एलिमेंट है?
Six.
सिक्स एलिमेंट है। कहानी सही है ये। अगर मैं यहाँ पे ऐसा कर दूँ टी ऑफ़ अब देखो, कभी भी आप इंडेक्सिंग करते हैं, वो दुनिया की जिस मर्ज़ी चीज़ पे कर रहे हैं स्ट्रिंग पे या जिस मर्ज़ी पे तो आप लिखते यही वाले ब्रैकेट है। इसका मतलब ये नहीं है आप टपल पे काम कर रहे हैं तो यहाँ पे भी ब्रैकेट ये वाले चलाएँगे। समझ गए? वही जैसे हम एरे में यूज़ करते थे तो हमेशा स्क्वायर ब्रैकेट ही यूज़ होंगे विद इंडेक्स क्योंकि इसका ये इंडेक्स क्या है? Zero one two three four and five like this ये बात क्लियर है क्या सबको?
हाँ जी।
तो यानी अगर आप टी ऑफ़ वन कर रहे हैं, ठीक है सॉरी बोल रहा हूँ और मैं लिख रहा हूँ वैसे ही। टी ऑफ़ वन अगर आप प्रिंट करेंगे तो आपको आउटपुट क्या आएगी बताइए?
2
टू आ जाएगी, है ना? और इसको आउटपुट आ रही है चूँकि तो हैश करके लिख लेते हैं क्योंकि ये असाइन थोड़ी कर रहा है, आउटपुट है। तो ये टी वन की आउटपुट आपको क्या मिल जाएगी? टू मिल जाएगी। अनु क्लियर है ये बात? अभी अगर मैं ऐसा लिख दूँ ज़ीरो वन टू थ्री और ये है फोर तो
ठीक है, क्लियर है, क्लियर है।
जी।
इंडेक्स फोर और फोर का मैं ज़ीरो वाला प्रिंट करता हूँ, तब आपको आउटपुट क्या मिलेगी? Zero one two three and ये फोर, ये कौन सा Element है?
Three. Three.
फोर्थ एलिमेंट, और फोर्थ का पहला एलिमेंट ज़ीरो और वन है। क्लियर हो गई बात? यानी अगर आप इसको कर रहे हैं तो आपको आउटपुट क्या मिलेगी?
हाँ जी।
अपनी थ्री मिलेगी। ठीक है?
Hmm.
और अगर मैं टी ऑफ़ एट प्रिंट कर रहा हूँ गौरव तो क्या आएगा? बोलो।
T of eight.
Error error.
Error.
Error error.
ये सुबह भी मैंने आपको बताया था लिस्ट की।
हाँ जी।
देखो अगर आपने एक स्ट्रिंग ली मान लो राजू, है ना, तो मैंने वहाँ पे भी आपको बताया था अगर आप मान लो प्रिंट कर रहे हैं एक्स ऑफ़ वन तो आपका क्या प्रिंट हो जाएगा? ए प्रिंट हो जाएगा।
हुँ।
लेकिन आप प्रिंट करने की कोशिश कर दो एक्स ऑफ़ नाइनटी तो आपका क्या आ जाएगा? एरर आ जाएगा। स्लाइसिंग के केस में एरर नहीं आता, लेकिन अगर इंडेक्स आउट ऑफ़ इंडेक्स देते हो आप प्रिंट करते हुए या एक्सेस करते हुए, then you will get an error message. Same काम आपका लिस्ट में भी होगा। मान लो लिस्ट आपने बना रखी है वन टू थ्री एंड फोर, अब आप यहाँ पे प्रिंट कर रहे हैं L of two, then you will get output as three, but if you want to print L of ten you will get an error message.
Ji.
Same thing is here. तो मेरे ख्याल से ये बेसिक बातें क्लियर हो गई होंगी, यहाँ से इसको आगे बढ़ा लेते हैं। बोलिए,
हाँ जी, भैया।
ठीक है।
Yes sir.
अब इसके बाद इसके ऊपर सेम वही बात, ऑपरेशंस कौन कौन से परफॉर्म हो सकते हैं, तो प्लस ऑपरेशन भी परफॉर्म हो सकता है और मल्टीप्लिकेशन भी हो सकता है। मान लीजिए एक मैं टपल ले लेता हूँ वन टू थ्री, एक टपल ले लेता हूँ मान लो मैं वाई ले लेता हूँ राज और वन, ओके। अब अगर मैं ये लिख दूँ एक्स प्लस वाई और इसको आप प्रिंट कर रहे हैं, या मान लीजिए आप ऐसा कर लेते हैं z equals to x plus y और then आप प्रिंट कर रहे हैं मान लीजिए z को, तो आपको प्रिंट क्या हो जाएगा, एक टपल के अंदर वन टू थ्री एंड राज, और आपको वन दिख जाएगा। समझ में आ रही है बात कि नहीं? प्लस हो जाएंगे ना दोनों टपल्स।
जी। जी।
ठीक है।
<clears throat> क्या आप इसमें इंटीजर या कोई और चीज ऐड कर सकते हैं? नहीं, नहीं कर सकते ना।
नहीं।
और मल्टीप्लीकेशन आप करेंगे तो मल्टीप्लीकेशन आप कर सकते हैं, मतलब मल्टीप्लीकेशन का मतलब रेपिटेशन ऑपरेटर बोलते हैं यहाँ पे। अगर मैं ऐसा कर दूं x इंटू टू कर दूं तो आपको पता है आउटपुट आपकी क्या मिल जाएगी यहाँ पे, One two three and one two three.
One two three one two three.
ये कहानी भी सिंपल है, तो ऑपरेशन वाला काम हो ही चुका है हमारा। बोलिए।
जी।
और अगर मैं यहाँ पे लिख दूं टी वन प्लस और यहाँ पे मान लो मैं ऐसे लिखने की कोशिश कर दूं तो क्या होएगा,
क्या T one plus
sorry T one लिख रहा हूं मैं, <laughs> एक्स प्लस,
एक्स प्लस आप क्या करें टेन तो ये तो एरर आएगी क्योंकि ये इंटीजर कंसिडर करेगा वो।
यस टपल नहीं है।
नहीं भैया, ब्रैकेट में टेन इंटीजर।
ओके
तो अगर आप इसको यहाँ पे करेंगे तो ये एरर देगा, बार बार ये चीज रिवाइज करा रहा हूं मैं आपको, सुबह भी कराई थी, x प्लस टेन कॉमा देते, अब ये इसको टपल मांगेगा, अब टपल है, दोनों चीज टपल है।
कॉमा हाँ।
अब ये आपकी आउटपुट दे देता क्या, x की वैल्यू अभी क्या आपकी वन टू थ्री और फिर आपने इसमें टेन जोड़ा है। बात समझ में आ गई है सभी को? तो ये भी काफी इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इस वाली चीज को थोड़ा ध्यान रखें।
हाँ जी।
ये यहाँ पे जो मैंने आपको बताया है कौन सा, अगर आप सिंगल टपल क्रिएट कर रहे हैं तो इट इज एन एरर, मतलब एरर क्या है, यहाँ पे तो एरर नहीं दे रहा क्योंकि यहाँ पे आपने टेन क्रिएट किया तो ये इसको क्या मान रहा है, इंटीजर मान रहा है, टपल नहीं मान रहा। सिंगल एलिमेंट से टपल क्रिएट होगा इन दोनों तरीके से। तो मेरे ख्याल से ऐसी वाली चीजें ज्यादा इंपॉर्टेंट होती हैं भाई, हर किसी का अपना परसेप्शन है चीजों को देखने का, मेरे हिसाब से ये ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। अच्छा, आप, आपकी एक चीज और रह गई थी, वो दोनों चीजों में है। आ, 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 ये मैं आपको वहां पे लिस्ट के अंदर ही दिखा देता हूँ। पैकिंग और अनपैकिंग होती है वैल्यूज की, है ना। अगर मान लीजिए आपने एक लिस्ट बनाई, लिस्ट बनती है कैसे, one comma two comma three comma four, okay, समझ में आ गया आकांक्षा, लिस्ट बन चुकी है।
हाँ जी।
अब मान लीजिए मैंने लिख दिया, मान लीजिए M comma N comma O comma P equals to मैंने लिख दिया ए, क्या ये वर्क करेगा?
एम में ए तो चला जाएगा। एन ओ पी में कुछ नहीं जाएगा।
आकांक्षा, इसको अनपैकिंग ऑफ वैल्यूज बोलते हैं, ये लिस्ट में भी होता है, टपल में भी होता है, ठीक है। अगर मैं एंटर करूंगा ये सब में काम करेगा। देखो यहाँ पे इसके अंदर कितनी वैल्यू है, ए का मतलब क्या है आकांक्षा, ऐसा समझिए चार चीजें हैं। अब ये चार चीजें हैं तो एम में चला जाएगा वन, एन में जाएगा टू, ओ में जाएगा थ्री और इसमें जाएगा फोर।
अच्छा।
आप प्रिंट करके देख लीजिए किसको, पी को, तो आपको क्या प्रिंट हो रहा है, फोर। समझ में आ गया? बोलिए। और टाइप ऑफ पी आप चेक करेंगे तो पी के अंदर गया क्या है, भाई इंटीजर गया ना तो क्या दे
इंटीजर।
Integer.
देगा इसका टाइप? क्लास इंटीजर। आप ज़रूरी नहीं है ए इक्वल्स टू ऐसा भी रख सकते थे, कैसा भाई? मान लो मैं लिख देता राज और एक दे देता इसके अंदर बारह और एक देता तीन पॉइंट पांच। भाई लिस्ट तो ऐसी भी हो सकती है ना। अब मान लीजिए मैं लिख देता x comma y comma z equals to, मैंने क्या दे दिया यहाँ पे? ए लिख दिया। समझ रहे हैं आप ए का मतलब सीधा सीधा राज 12.3 और ये है।
हाँ जी।
अब अगर मैं x print करता आपको क्या आएगा?
Yes.
राज। टाइप ऑफ x आप चेक कर सकते हैं, x के अंदर किस तरीके की वैल्यू गई है भाई, स्ट्रिंग टाइप की।
स्ट्रिंग।
Y में किस तरीके की गई है? इंटीजर टाइप की। और z के अंदर किस तरीके की गई है, आप z print करके देखेंगे तो 3.5। ये सेम काम आप टपल से भी कर सकते थे। Is it clear और not clear?
अगर भैया हमारे मतलब नंबर ऑफ वेरिएबल्स कम या ज्यादा हो नंबर ऑफ एलिमेंट से, तो फिर उसके में एरर आएगी।
तब एरर आएगी, तब एरर आएगी। ये मैं आपको इसके जस्ट बाद यही बताता कि मान लीजिए आप अगर ऐसा करने की कोशिश करते, m और n को आप किसमें डालते, a को डालते m और n में, तो एरर आ जाएगी। क्योंकि अनपैक करने के लिए मैं बोल रहा हूं ना, ये अनपैकिंग कहलाती है। इसको क्या बोलते हैं? अनपैकिंग। ठीक है, यानी पैक के अंदर से आपने चीजें निकालनी है और लेने के लिए अब पैक के अंदर से जितनी चीजें निकल रही हैं उतने ही आदमी हमारे पास खड़े होने चाहिए उसको रिसीव करने के लिए। तो अभी यहाँ पे हमारे पास कितने पर्सन थे? दो, तो यहाँ से निकलेंगे तीन चीजें तो रिसीव नहीं कर पाएंगे। क्लियर हो गई बात कि नहीं?
हाँ जी।
ये सेम काम आप टपल में भी कर सकते थे। मान लीजिए अगर मैं यहाँ पे लिख दूं, टपल भी तो सेम चीज होती है, बोलिए, बस इसको मैं मुझे ब्रैकेट चेंज करने हैं। और टपल और लिस्ट में सिर्फ एक ही तो डिफरेंस है। क्या डिफरेंस है? और मैंने आपको जब DSSSB के लिए करा रहा था ना, तब मैंने आपको चीज इनके अंदर का डिफरेंस बताया था, कौन फास्ट होता है कौन स्लो काम करता है।
हाँ जी।
अभी अब अगर आप यहाँ पे ए के अंदर ये क्रिएट हो गया, सेम काम आप कर सकते हैं m comma n comma o में आप इक्वल्स टू ए भी करके डाल सकते हैं, नो प्रॉब्लम एट ऑल। आप प्रिंट करके देख लीजिए अपने m को, आपको क्या मिल जाएगा? राज मिल जाएगा। ये बात समझ में आ गई हुई? सेम वही प्रॉब्लम यहाँ पे भी आएगी अगर आप एक चीज का काम कर रहे हैं तो।
हाँ।
हेलो, क्लियर है बात?
हाँ जी।
अब आपको ये चीज पता है, अगर आप स्ट्रिंग के ऊपर काम, मतलब लिस्ट के ऊपर काम कर रहे हैं, अगर मैं यहाँ पे ए ऑफ वन में क्या लिख दूं, 200 या 2023 लिख देता हूं, क्या वर्क करेगा या नहीं आकांक्षा?
क्या ए वन इक्वल नहीं, ये नहीं चलेगा।
अच्छा गौरव,
Yes.
अच्छा रुको, लिस्ट है ना, लिस्ट में चल जाएगा। हाँ।
हाँ लिस्ट है ये तो लिस्ट के अंदर चेंज कर सकते हैं, है ना, चेंज कर लेंगे ना भाई, लिस्ट है ये सिंपल।
जी।
तो ये वन में क्या चला जाएगा, ए जाएगा, प्रिंट करके देखेंगे तो राज 2023 और 3.5 आ गया।
हाँ सर, हो जाएगा।
लेकिन ये काम आपका टपल में हो रहा होता तो टपल क्या होता है बच्चों,
इम्यूटेबल।
इम्यूटेबल होता है। तो अगर आप यहाँ पे ये कोशिश करते क्या भाई डालेंगे तो इसमें भी इसी तरीके से इंडेक्स तो सेम ही होते हैं, तो क्या दे देगा एरर, क्योंकि टपल के अंदर असाइनमेंट नहीं चलती ना स्ट्रिंग में चलती। ठीक है, समझ में आ गई सबको, क्लियर है क्या ये बात? चले आगे क्या?
हाँ जी।
तो ऑपरेशंस हमारे कौन से थे वो हम क्लियर कर चुके और हमारी ये चीज क्लियर हो गई।
Yes sir.
स्लाइसिंग बच्चों, स्लाइसिंग तो कितनी बार करेंगे, स्लाइसिंग तो हमारा क्लियर ही है। बोलिए, ए को थोड़ा सा और बढ़ा लेता हूं, चलो आपको बढ़ावा चाहिए तो है ना। यहाँ पे और बढ़ा लेते हैं इसको थोड़ा सा, comma five comma six comma seven कर लेते हैं, कॉमा एट कर लेते हैं, ठीक है। और इसको थ्री कर लेते हैं, करना है तो थ्री पॉइंट फाइव हटा देते हैं। अब आपको स्लाइसिंग करनी है तो स्लाइसिंग करना आता है। अगर मैं कॉलन लग के तीन लिख दूं तो आउटपुट क्या आ जाएगी बताइए?
राज ट्वेल्व और थ्री।
राज ट्वेल्व और थ्री आ जाएगी, है ना। अगर आप ए ऑफ हिना आपको बतानी है आउटपुट, ठीक है, और माइनस टू कर दिया, हिना कहेगी मेरे टाइम पे ऐसा बता रहे। हाँ, क्या आएगा आउटपुट?
माइनस बारह।
आप इसमें क्या, अगर आपने कुछ नहीं दिया है तो ये रिवर्स से शुरू कर देती है।
राज राज।
राज वो नहीं है आज, आपका आंसर आएगा यहाँ पे।
<laughs>
अगर आप माइनस वन करते हैं, इसे कितनी बार समझा दिया, स्ट्रिंग रिवर्स के लिए यूज होता है।
रिवर्स में।
यहाँ पे इस, आपको अगर ये दिख ना रहा हो तो यहाँ पे दो लगा रखे हैं मैंने यहाँ, ठीक है।
Yes sir.
तो इस इनिशियल वैल्यू कुछ नहीं दी, एंड वैल्यू कुछ नहीं दी, लेकिन आप माइनस वन कर रहे हैं। डिफॉल्ट में क्या होता है, प्लस वन होता है।
रिवर्स
माइनस वन कर रहे हैं मतलब ये इंडेक्स यहाँ से शुरू करेगा। अगर आप ये काम करते तो आउटपुट आ जाती है आपको सब चीज रिवर्स में, और रिवर्स ऑफ the string के लिए ये चीज होती है, कितना इंपॉर्टेंट है, कितनी बार मैं आपको बता चुका हूँ, ठीक है। अब अगर आप ये काम यहाँ पे इसकी जगह क्या कर रहे होते, माइनस टू कर देते, तो क्या आउटपुट आएगी गौरव?
सर एट सिक्स थ्री और राज।
तो यानी एट आएगा भाई, फिर एक एक छोड़ के दे देगा, सिक्स दे देगा और थ्री दे देगा, और उसके बाद क्या दे देगा, राज दे देगा। और इसके लिए मैंने आपको एक चीज और बताई थी जिसमें आप गड़बड़ सा कर रहे थे। अगर मैं यहाँ पे मान लो मैं लिख देता हूं माइनस टू और कॉमा, फिर मैंने लिख दिया माइनस फाइव, क्या आउटपुट आएगी गौरव?
एरर।
एरर।
अब यार कितनी बार बताऊं तुम्हें, एरर नहीं आती स्लाइसिंग में,
भैया कॉमा दिया हुआ है आप।
सॉरी।
कोमा है सर, कोलन नहीं है ना, कोमा की वजह से एरर बताया था सर।
ओके, तो इसे भी देख ही लेते हैं, अभी कॉलन लगाया तो ना है ना। <clears throat> चलो अब इसके बाद आप क्या कर रहे हैं, माइनस टू और कॉलन लगाया अगर आपने माइनस फाइव, तब क्या आएगा?
कुछ नहीं आएगा।
अब नहीं, तब वैल्यू आएगी सेवन, फिर सिक्स, मतलब माइनस फाइव तक जाएगा, वो फोर तक जाएगा।
हम्म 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 अच्छा, और डिफॉल्ट इंक्रीमेंट क्या होता है आकांक्षा? प्लस वन होता है।
प्लस
कैसे चला जाएगा ये?
वन होता है, प्लस वन।
माइनस माइनस टू प्लस one,
कुछ नहीं आएगा सर।
अरे यार
माइनस वन ही तो हुआ, सही तो है।
हाँ, वेरी गुड, बिल्कुल सही है, बट अभी फिलहाल के लिए पाइथन इसको सपोर्ट नहीं कर रहा, आपके लिए सही है,
बट वो माइनस फाइव तक नहीं जा पाएगा। यस, नहीं नहीं ठीक है, माइनस फाइव तक नहीं जा पाएगा तो वो नल देगा।
ठीक है। तो फिलहाल इसके अंदर कोई आउटपुट नहीं आएगी। रीजन क्या है, माइनस टू से स्टार्ट कर रहा है, minus two is this place, minus one minus two, और माइनस टू से हमें कहां तक जाना है, माइनस फाइव तक, यानी यहां तक, और इंक्रीमेंट कर रहा है प्लस वन, तो इसके बाद तो ये आगे बढ़ता, पीछे तो नहीं जा पाएगा, इसलिए कुछ नहीं आएगा। लेकिन अगर आपके पास यहाँ पे होता minus two and then colon होता है, then minus five होता, सॉरी माइनस फाइव होता इधर और इधर होता माइनस टू, तो आप इसके अंदर डिफॉल्ट इंक्रीमेंट कितना हो रहा है, प्लस वन। आप माइनस फाइव से Start कर रहे हैं, यानी one two three four and five, यानी तीन से स्टार्ट हो रहा है, माइनस फाइव से माइनस टू से एक कम तक, तो आंसर आ जाएगा कितना?
Plus one.
एनीवन प्लीज, इस केस में क्या आएगा
Three five
बच्चों? ये string में हो गया, लिस्ट में हो गया, अब टपल में चल रहा है और तुम ज्यादा मजे ले रहे हो। हाँ बोलो जल्दी, निताश्री क्या आएगा?
अरे भैया माइनस फाइव से माइनस टू की तरफ, यानी एक, एक मिनट, वन टू थ्री, यानी
Six five three.
sir three five six seven.
यानी आएगा three Five six, three five six आएगा।
Six five three. Six five three.
Six five three नहीं आएगा, थ्री फाइव
थ्री फाइव
Three five six
six आएगा, सेवन नहीं आएगा। गौरव, आकांक्षा ने सही दिया आंसर इस केस में, थ्री फाइव सिक्स आएगा।
है
ठीक है, आप यहाँ पे देख भी लीजिए, माइनस पांच से स्टार्ट हो रहा है, माइनस पांच कहाँ है? Minus one, minus two, minus three, minus four, minus five, this is your minus five. कहां तक जाना है? माइनस टू से एक कम तक, और बार बार क्या हो रहा है, इंक्रीमेंट नहीं दे रखा तो प्लस वन, तो ये लोकेशन है माइनस फाइव, इसमें प्लस वन करेंगे तो माइनस फोर, माइनस फोर के बाद क्या आएगा? माइनस वन, और माइनस वन के बाद वो सॉरी क्या आ जाएगा, फिर माइनस थ्री आएगा, और माइनस थ्री से चलना कहां तक है, माइनस टू तक, तो उससे एक पहले पहले तक चलेगा।
minus three.
क्लियर हो गई बात? अब जो ये वाला काम था, अगर आप इसमें करना चाहें, अगर आप इस तरीके की आउटपुट चाहते हैं, आप इसको रिवर्स में चलाना चाहते हैं, तो आप डिफॉल्ट इंक्रीमेंट चेंज कर सकते हैं। अब आपने क्या कहा है, माइनस टू से स्टार्ट करो, मतलब सेवन से, जाना कहाँ है, फाइव से एक पहले तक, और आप माइनस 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 कर रहे हो वन को, अब ये काम चला देगा, अब आपको आउटपुट मिल जाएगी।
एरर
माइनस टू से आप चल रहे हैं, माइनस टू आपका यहाँ पे है।
Comma comma
comma भैया, comma.
अच्छा Sorry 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 sorry, एक तो दिमाग हाथ उस पर ही चलता है ना।
comma.
चलो, एक तो यहाँ पे आ गया कितना, माइनस टू और कॉलन माइनस फाइव और कॉलन माइनस वन। अगर आप इस तरीके से काम कर रहे हैं तब आपको आउटपुट मिल जाएगी सेवन सिक्स फाइव। तो रिवर्स में चलना है, क्या नाम है तुम्हारा, हिना, तो माइनस वन देना होता है। जैसे आप अभी ऊपर वाले में रिवर्स चला रहे थे, इसको चला सही रहे थे, बट फाइव, सिक्स फाइव थ्री की जगह थ्री फाइव सिक्स बोल रही थी।
अच्छा।
वो तब होगा ना जब रिवर्स में चल रहे हो। यहाँ पे डिफॉल्ट इंक्रीमेंट कितना, प्लस वन,
सर मैंने तो सिक्स फाइव थ्री बोला था।
तो सिक्स फाइव थ्री बोला था बट थ्री फाइव सिक्स आना था ना, क्योंकि बढ़ना था ना इधर की तरफ, आप उसको उल्टा इधर की तरफ चला रहे थे, ऐसा नहीं होना है।
हाँ, थ्री फाइव सिक्स
ऐसा तब होगा जब आप डिफॉल्ट इंक्रीमेंट क्या ले रहे होंगे, माइनस वन, तब आप इधर से राइट टू लेफ्ट चलेंगे, माइनस की वैल्यूज देंगे तब आप राइट टू लेफ्ट चल रहे हैं, कुछ नहीं देंगे तो डिफॉल्ट प्लस है, अदरवाइज आप प्लस वैल्यूज दे सकते हैं।
हम्म, ठीक है।
मेरे ख्याल से अब इंडेक्सिंग बहुत ज्यादा हो गई है।
ठीक है सर।
इसके बाद ना ये स्ट्रिंग और वो सॉरी डेटा फ्रेम और सीरीज दोनों में होगी, तब तक इसे पक्का कर लो कम से कम, कल परसों को वो काम होगा तो। ओके, वापस आते हैं। लेंथ ऑफ लेंथ फंक्शन अगर इसके ऊपर भी काम करेंगे, लेंथ ऑफ ए अगर आप चेक करेंगे, ए की लेंथ कितनी दिख रही है भाई, तीन और तीन छह और एक सात, है ना। क्लियर है भाई?
बोलिए।
Yes sir.
अब यहाँ पे मिन फ़ंक्शन काम कर सकता है, मैक्स फ़ंक्शन काम कर सकता है, ठीक है, मिन फ़ंक्शन और मैक्स फ़ंक्शन। बट अगर मैं मिन ऑफ़ ए यहाँ पे निकालूँगा क्या आएगा?
Where is
मिन ऑफ ए।
एरर आएगी, क्योंकि वहाँ पे राज भी है, राज में तो काम नहीं करेगा ना वो।
जी।
अरे बोल दीजिए भाई, यहाँ पे राज भी दे रखा था ना हमने, अगर राज हटा के हम ले लें बाकी कहानी, क्या इसको मैं भी कॉपी पेस्ट कर रहा हूँ, चलो कोई बात नहीं, अब तो कर लिया तो कर लिया।
हाँ जी।
ए इक्वल्स टू हम यहाँ पे अगर ये ले लेता, अब मैं लगाऊँगा मिन ऑफ ए, अब ये काम कर देगा, ठीक है, कितना दे देगा? तीन। मैक्स ऑफ ए करेंगे तो सेम काम जो वहाँ पे था, क्या दे देगा? मैक्स वैल्यू दे देगा। सम करेंगे तो सम भी काम कर देगा, इन सबको जोड़ के दे देगा।
ट्वेल्व।
कहानी मेरे ख्याल से पूरी हो गई। यहाँ पे आपका देखो दो और फंक्शन काम कर सकते हैं, कौन से हैं वो फंक्शन? काउंट और इंडेक्स। काउंट फंक्शन कैसे काम करता है बताइए? तो मान लीजिए आप A dot index, index check करना है, किसका आपको इंडेक्स चेक करना है बताइए?
काउंट। हाँ जी।
सिक्स का।
फाइव का।
चलो फाइव का चेक कर ले, तो फाइव का इंडेक्स कौन सा है आपको पता है, zero one two and three, तो आपको आंसर मिल जाएगा थ्री।
three.
मगर किसी ऐसे का इंडेक्स चेक करते हैं जो इसके अंदर प्रेजेंट ही नहीं है, लाइक वन ट्वेंटी थ्री, तो ये आउटपुट क्या देगा?
एरर।
एरर, ठीक है, एरर क्योंकि वो टपल के अंदर प्रेजेंट ही नहीं है।
एरर।
सेम आप काउंट, काउंट का भी कर सकते थे, ए डॉट काउंट अगर आप कर रहे हैं किसको, मान लीजिए मैं थ्री को काउंट करना चाह रहा हूं तो आपको आउटपुट मिल जाएगी वन, क्योंकि एक बार प्रेजेंट है। और ए डॉट काउंट अगर आप कर देंगे वन ट्वेंटी थ्री को, तो आपको आउटपुट क्या मिल जाएगी? जीरो, क्योंकि प्रेजेंट नहीं है।
जीरो।
समझ में आ चुकी होगी ये बात भी,
हाँ जी।
है ना। और अब देखो इसमें बाकी और कोई कहानी है ही नहीं बच्चों। तो देखो मैंने कहा था पंद्रह मिनट से भी पहले में खत्म हो जाएगी और ये हो गई, वो तो आपने ट्रेवर्सिंग में दिमाग खराब कर दिया, वरना उतना भी नहीं होता। और इसके अंदर कोई फंक्शन नहीं होता, कोई और चीज नहीं होती जो आप काम कर सकें। कई बुक में जैसे बच, अच्छा बच्चों एक क्वेश्चन मैं आपसे अगर मैं पूछूँ कि मान लीजिए मैंने लिख दिया A equals to for example, अब ये कोड देखते रहना क्या हो रहा है, one comma two comma three मैंने लिख दिया, ओके। फिर इसके बाद मैं कर रहा हूं क्या, मान लीजिए बी इक्वल्स टू मैं कर लेता हूं क्या, मान लीजिए या B comma C comma D equals to मैं ए डाल लेता हूं, is it allowed और not allowed? हो जाएगा।
अलाउड।
अब मान लीजिए मैं ऐसा कर लेता हूं सी इक्वल्स टू हंड्रेड लिख लेता हूं, ओके।
हाँ जी। हाँ जी।
और फिर मैं यहाँ पे क्या कर रहा हूं, मान लीजिए मैं ए इक्वल्स टू यहाँ पे दोबारा क्या डाल लेता हूं, मान लो B comma C comma D,
हाँ जी।
ओके. अब मैं अगर ए को प्रिंट करता हूं तो क्या प्रिंट होगा और क्या ये हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा?
एक मिनट हाँ।
ए आएगा हमारा वन वन हंड्रेड और थ्री।
100 और 3 आ जाएगा, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब आपको लगेगा यार हमने ए टपल जो दिया था 1 2 3 है ना, और अब ये कैसा बन गया 100 और 3, तो टपल को तो आपने क्या कर दिया है, मॉडिफाई कर दिया।
जी।
बट ये, ये टपल को मॉडिफाई नहीं किया यार।
हाँ।
अगर इस लाइन को मान लो बच्चों मैं कॉपी कर लेता हूँ, है ना, मैं इसके अंदर चेंज करने की कोशिश करता हूँ, लाइक अगर मैं चेंज करने की कोशिश कर रहा हूँ, क्या ए ऑफ 2 में कुछ डालने की कोशिश कर रहा हूँ या ए ऑफ 1 में कुछ डालने की कोशिश कर रहा हूँ, तब एरर आएगी।
वो हाँ जी।
लेकिन अगर भैया हम अगर ये काम कर दें ए इक्वल्स टू दोबारा से मैं 3 नई वैल्यू इसमें दे दूं, 1, 100 और 3, तो क्या समस्या है, ले लेगा अब नया बन जाएगा। अब ये प्रिंट करके देख लो, 1 100 और 3 आ गया। तो यहाँ पे भी तो हमने एक तरीके से यहाँ पे दोबारा क्रिएट नहीं किया, इसके अंदर क्या क्या डाला है, बी, सी और डी।
जी।
बुक्स वगैरह में क्या क्या देते हैं, इनडायरेक्टली मॉडिफाइंग टपल। अरे इनडायरेक्टली तो ऐसे भी कर लो, ए के अंदर कुछ डाल लो और दोबारा ए के अंदर कुछ और डाल दो।
हाँ जी।
नहीं समझे भाई, ए के अंदर अभी मैंने डाला 1 2 एंड 3, फिर ए के अंदर मान लो मैं अगली सेकंड में ये डाल दूं ए इक्वल्स टू 12 2 और 3, तो डल जाएगा।
हाँ जी।
ये कौन सा मना कर रहा है, ए प्रिंट करके देख लो 12 2 3 आ जाएगा, क्योंकि पहली बार ये अलग एलिमेंट था, अगली बार ये अलग को पॉइंट कर रहा है, काम खत्म। यहाँ पे भी तो यही काम हुआ है, ए पहले 1 2 3 को कर रहा था, आपने बी सी डी के अंदर ए को उठा के डाल लिया, ओके। अब आपने क्या करा भैया, सी को 100 करा, फिर आपने बी सी डी को उठाया और ए के अंदर डाला, तो ये तो यहाँ पे नया टपल क्रिएट हुआ है, पुराने वाले में कोई मॉडिफिकेशन थोड़ी हुआ है, ये नया वाला क्रिएट हुआ है। आप चाहें तो यहाँ पे बच्चों ये काम आप करके देख सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल मैं क्या कह रहा हूं, अगर आपको ये लगता हो कि भाई बात तो तब थी, जैसे यहाँ पे आकांक्षा आप टाइप ऑफ ए देखें,
हाँ जी।
इस बार टाइप ऑफ ए आप देख रहे हैं तो क्या आ रहा है, sorry class ID of A देखें तो आपकी कुछ आई है 608।
लिस्ट tuple.
अगर आप दोबारा इसके अंदर चेंज करके, अभी ए के अंदर क्या पड़ा है 12 2 एंड 3, मान लो ए के अंदर मैं ये डाल दूं 1, 2, 3, अगर इस बार मैं आईडी ऑफ ए देखूंगा तो ये तो नई जगह पे क्रिएट हुआ है, देख लो पुराना वाला और ये वाला तो सेम ही नहीं है।
जी। वो चेंज हो जाएगी।
यही काम उसके साथ भी हुआ है जिसे ये कह रहे हैं ना इनडायरेक्टली टपल को चेंज करना। तो मैंने कैसे किया था, ए इक्वल्स टू क्या डाला था 1, 2, 3, फिर हमने क्या किया था बी कॉमा सी कॉमा डी में हमने क्या डाल दिया था ए को, चलो डाल लिया कोई बात नहीं। फिर हमने क्या कर लिया था, मान लो बी को चेंज कर लिया था, बी को हमने कर लिया 100 फॉर एग्जाम्पल। फिर इसके बाद मैंने क्या किया, ए के अंदर दोबारा उठा के टपल की फॉर्म में क्या डाल दिया बी कॉमा सी कॉमा डी। तो अब आपको पता है, अरे यार पहले आईडी ऑफ ए ऊपर देख लेनी चाहिए थी ना हमें, वो गड़बड़ हमने कर दी।
अब इस वाले की आईडी देखेंगे तो ये तो जब क्या ही फ़ायदा होगा, आईडी देख के ऊपर वाले की आईडी देखनी चाहिए थी, तो अब तो नया क्रिएट होगा ना। चलो थोड़ा दोबारा बनाते हैं। B इक्वल्स टू मान लो दोबारा बना लेता हूं मैं वन कॉमा टू कॉमा थ्री। पहले इस बी की आईडी प्रिंट कर लो, तो ये बी कहां पे क्रिएट हुआ है भाई, वो आईडी देख ली हमने, इस वाले पे हुआ है, ठीक। अब इसे हम टपल की हेल्प से मॉडिफाई करते हैं। मान लो x comma y comma z में इसको अनपैक कर लेते हैं, किसको, b को कर लिया। <clears throat> हो गया क्या? अगर हम इसको मॉडिफाई करने के बाद x के अंदर कितना डाल रहे हैं, 123।
हाँ जी भैया।
अब मैंने क्या किया, b के अंदर उठा के किसको डाल दिया बच्चों, x को, y को और z को। तो हमें क्या लगेगा भाई, b को हमने मॉडिफाई कर लिया, b को प्रिंट करके देखेंगे भाई मॉडिफाई हो गया, पहले 1 2 3 था और अब क्या आ रहा है 123 2 3। मगर आप आईडी ऑफ b देखोगे तो ये तो नई जगह क्रिएट हुआ है, इसमें तो कोई सोचने की बात ही नहीं है। पहले b की आईडी ये थी और अब b की आईडी है। समझ में आया? तो ये ये नहीं है कि टपल को मॉडिफाई कर पा रहे हैं, मतलब बुक में ये टॉपिक इस तरीके से दिया हुआ होता है कि आइडेंटिफाइंग या मॉडिफाइंग टेबल इनडायरेक्टली, वो टपल इनडायरेक्टली।
हाँ
<clears throat> इसमें लिस्ट की हेल्प से भी ये तरीका दे देता है। इसमें एक तरीके से और ये करके दिखा देता है बच्चों, कैसे, लिस्ट बना के।
जी।
लिस्ट को तो कर सकते हैं ना, मान लो ए इक्वल्स टू आपने क्या लिया one comma two comma three, hello clear है।
हम्म,
अब मान लीजिए, मान लो एक मैंने लिस्ट बनाई, क्या एल, एल इक्वल्स टू मैंने एल के अंदर क्या डाल दिया, लिस्ट फंक्शन के साथ टपल डाल दिया ए।
एक हम्म,
तो ए को वो क्या करेगा, लिस्ट बनाएगा और किसके अंदर डाल देगा, लिस्ट फंक्शन एल के अंदर डाल देगा।
एल
अगर आप एल को प्रिंट करके देखोगे आपको दिख रहा है वन टू थ्री है। क्या मैं एल को चेंज कर सकता हूं आकांक्षा या नहीं?
हाँ जी।
यानी अगर मैं एल ऑफ वन में कितना डालूं, 200, तो यानी आपको पता है वन और टू की जगह क्या आ जाएगा, 200 आ जाएगा, आ जाएगा। आप प्रिंट करके देख सकते हो।
जी।
अब अगर मैं दोबारा से किसके अंदर, ए के अंदर किसको डाल दूं, एल को डायरेक्टली नहीं डाल सकता, मुझे क्या लिखना पड़ेगा, टपल फंक्शन बना के, अदरवाइज फिर वो टपल नहीं रहेगा ना। और किसमें डाल दिया, एल में।
जी एल हम्म,
एल को टपल बना के किसमें डाल दिया, ए में। अब अगर एक को प्रिंट करके देखोगे तो एक दो तीन की जगह ए क्या बन चुका है, one two hundred and three.
हम्म,
But बच्चों बात ऐसी है, ये वाला जो ए था वो किसी और मेमोरी लोकेशन पे था और ये वाला जो बना है वो किसी और पे बना है। ऐसे तो आप जितने मर्जी क्रिएट करते रहो, हर एक लाइन में अलग अलग लिख लो, बट हर बार ए फिर नई मेमोरी लोकेशन को पॉइंट कर रहा है, पिछले वाले में चेंज नहीं किया। चेंज करने का मतलब है इसी ए के अंदर चेंज करके दिखाओ। तो अभी ए के अंदर क्या पड़ा है, वन टू हंड्रेड एंड थ्री, इसके index zero, index one, index two पे आप कुछ नहीं डाल सकते इस वाले के। अब आप ए के अंदर कुछ और ही बना दो तो आपकी मर्जी है, ए के अंदर तो आप 5.5 डाल दो, अब ए क्या बन जाएगा, फ्लोट बन जाएगा। तो नाम तो आपको पता है, लोकेशन कहीं पे भी चेंज होती रहती है, उससे तो कोई फर्क है ही नहीं। तो टपल वाला टॉपिक भी आपका खत्म हो जाता है आपका। कल को।